अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आप सभी के साथ बहुत ही जूसी और tender chicken tikka skewers with rice की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। ये Chicken Tikka Skewers की रेसिपी आप घर पर ट्राई करें और सबको इस रेसिपी का दीवाना कर दें। वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। तो चलें आए बनाते हैं। Chicken Tikka Skewers बनाने के लिए सबसे पहले हम चिकन की छोटी-छोटी बोटियां कट कर लेते हैं, जिसके लिए यहाँ पर मैंने आधा किलो के जितनी बोनलेस थाई पीस लिया है। ये रेसिपी में ख़ास चिकन का थाई पीस ही का इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि ये अंदर से पकने के बाद ड्राई नहीं होती है। तो यहाँ पर तमाम चिकन की बोटियाँ कट चुकी हैं। अब इसको करते हैं हम साइड पे और इसकी मैरिनेशन की तरफ आ जाते हैं। मैरिनेशन के लिए मैंने इसमें सबसे पहले दो चम्मच के करीब Hung Curd का इस्तेमाल किया है, साथ ही अदरक लहसुन का पेस्ट एक चम्मच भर के। अच्छा, ये Kashmiri Lal Mirch है, ये दो चम्मच भर के जाएगी इसमें। नमक एक चम्मच, Kasuri Methi एक चम्मच, पिसी हुई लाल मिर्च आधा चम्मच, या अपने टेस्ट के हिसाब से भी आप डाल सकते हैं। इन सब चीज़ों को हम अच्छा सा करेंगे मिक्स। अब चूँकि हमने इसमें चिकन का थाई पीस का इस्तेमाल किया था तो आप चाहें तो इसको फ़ौरन भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने इसको एक घंटा मैरिनेट किया है। अब इसको करते हैं हम साइड पे। जितनी देर में ये मैरिनेट होता है उतनी देर में हम चावल को भिगो देते हैं, क्योंकि मैंने Sela Chawal का इस्तेमाल किया है इसलिए मैं इसको एक से डेढ़ घंटे को भिगा के रखूँगी, ठीक है ना। आपको पता है कि Sela Chawal तकरीबन एक से डेढ़ घंटा भीगेंगे तो ही ये खुले-खुले बनेंगे। बाकी आप आम चावल के भी बना सकते हैं, तो वो हिसाब आप अपना ही रखिएगा कि इसको कितनी देर भिगोएंगे तो ये खिला-खिला बनेगा, ठीक है। तो यहाँ इसको एक दो पानी से हम धो लेते हैं, फिर इसको हम भिगोते हैं। इसको करते हैं हम साइड पे। तो यहाँ पर चिकन को मैरिनेट हुए हुए तकरीबन एक घंटा हो चुका है। इसको मैं कोयले की भाप दूंगी, उससे क्या होगा कि इसका टेस्ट बहुत ज़बरदस्त आएगा, स्मोकी सा। अच्छा, यहाँ पर अगर आपको मेरी वीडियो बहुत अच्छी लग रही है तो अच्छा सा फीडबैक दें, चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर किए बगैर बिल्कुल नहीं जाना है। और बहुत अच्छा सा कमेंट्स बताइएगा और बताइएगा कि मेरी रेसिपी आप लोगों को कैसी लगती है। तो धुआं भी हो चुका है और इतनी मज़ेदार सी खुशबू आ रही है। अब इस तरह की हमने स्टिक ले लेनी है और चिकन को बहुत इत्मीनान के साथ इस स्टिक में लगा लेना है और हाथों को बहुत बचा के लगाना है क्योंकि ये बहुत शार्प होती है आगे से, खुदा न खास्ता कहीं आपके हाथों पे लग ना जाए, ठीक है। इस तरह से सेट करते जाएंगे और ये एक हो चुकी है। इस तरह हम सारी कर लेंगे। हमने ग्रिल पैन लिया है, अगर आपके पास ग्रिल पैन नहीं हो तो आप सादा पैन भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरह से उसको हल्का हल्का सा ग्रीस करेंगे, बहुत ज़्यादा ऑयल में हम इसको फ्राई नहीं करेंगे और बस इस तरह से हम इसको रखते जाएंगे। पहले एक साइड फ्राई होगा, फिर उसके बाद थोड़ी देर बाद हम इसका साइड चेंज करते रहेंगे। तकरीबन तकरीबन इसको दस मिनट लगेंगे इस तरह से, ठीक है। जब साइड चेंज करने लगें तो उससे पहले ऊपर वाला जो साइड है उसमें अच्छा सा ऑयलिंग कर लें ताकि वो नीचे से चिपके ना, ठीक है।
तो देख सकते हैं आप यहाँ पर चिकन कितनी अच्छी सी जो है ना हमारी टेंडर सी जूसी सी रेडी हो चुकी है। तो बस जब चिकन पे अच्छा सा कलर आ जाएगा, हम देख सकते हैं यहाँ पर कि, कितना अच्छा सा कलर आ चुका है हमारी चिकन पे। तो ये हमारी डन हो गई है, इसको भी हम करते हैं साइड पे। अब आ जाते हैं हम चावलों की तरफ। सबसे पहले हम आधा कप के जितना हम ऑयल शामिल करेंगे। आधा कप से ज़्यादा मत डालिएगा, वरना क्या होगा कि बहुत चिकने चिकने हो जाएंगे। एक से दो अदद जो है ना मैंने प्याज ले ली है, उसको इस तरह से मैंने रफ सा कट कर लिया है। दरमियाने साइज़ की हो तो दो लीजिएगा और बड़े साइज़ की हो तो एक ले लीजिएगा, ठीक है। हल्का हल्का सा जब गुलाबी कलर आने लगेगा प्याज में तभी हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल करेंगे। तकरीबन मैंने यहाँ पर दो चम्मच के करीब डाला है। हरी मिर्च मैंने दो अदद डाली है। यहाँ पर मैंने गरम मसाला लिया है, थोड़ा सा एक चम्मच के करीब वो शामिल कर लिया है। दो दरमियाने साइज़ के टमाटर शामिल कर लिए हैं। अब इनको सबको अच्छा सा हमने मिक्स करना है, हल्का हल्का सा सौटे करना है। जब तमाम चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएंगे तो फिर हम इसमें खुश्क मसाले डालेंगे। जैसे कि यहाँ पर मैंने दो चम्मच के करीब नमक का शामिल किया है। अच्छा, आधा चम्मच मैंने यहाँ हल्दी इस्तेमाल की है, आधा चम्मच पिसी हुई लाल मिर्च, बस इससे ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि फिर बहुत ज़्यादा स्पाइस हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर इसको अच्छा सा करेंगे हम मिक्स। नमक की मिकदार मैंने इसलिए ज़्यादा डाली है क्योंकि इसमें चावल शामिल होंगे, इस वजह से नमक थोड़ा सा ज़्यादा डलता है। बाकी आप आहिस्ते आहिस्ते अपना चेक करते रहिएगा पानी डालने के बाद कि अगर आपको कम लगे तो नमक की मिकदार थोड़ी सी बढ़ा दीजिएगा। यहाँ पर चावल जो है उसका पानी मैंने निकाल दिया था और फिर वो भी इसमें शामिल कर दिया है। इन सबको हम अच्छा सा मिक्स करेंगे पहले। इस टाइम मेरी आंच बहुत हल्की है, वरना क्या होगा कि नीचे से चावल लगते जाएंगे। बस पानी हमने इसमें तकरीबन थोड़ा ही डालना है क्योंकि ये पहले से ही भीगे हुए हैं। तकरीबन मैंने एक से डेढ़ ग्लास के करीब इसमें पानी शामिल किया है। मज़ीद अभी मैं थोड़ा सा और शामिल करूँगी अगर मुझे ज़रूरत होगी, और नमक भी हम इस टाइम चेक कर लेंगे, ठीक है। इसको पकने के लिए छोड़ देते हैं। आप देख सकते हैं हल्का हल्का सा पानी इसमें रह गया है, बस इसी हल्के हल्के पानी में हम इसको दम पे रखेंगे। तो यहाँ पर दम भी माशाल्लाह अच्छा अच्छा सा हो चुका है और देखें माशाल्लाह से चावल कितने खिले खिले से आए हैं। अगर हम बहुत ज़्यादा पानी डाल देते हैं ना तो क्या होता है कि हमारे चावल हो जाते हैं लड्डू। तो थोड़ा सा दम ज़्यादा दे दीजिए, चावल इसी तरह से खिले खिले रहेंगे। तेल का इस्तेमाल भी हमने कम किया था तो आप देखें Sela Chawal चिकने नहीं हुए हैं। तो ये भी हो गया है डन, इसको करते हैं साइड पे। अब आ जाते हैं इसको डिश आउट की तरफ। यहाँ पर मैंने सबसे पहले चावलों की लेयर बिछाई है। इतनी मज़ेदार सी खुशबू आ रही है, यकीन करें कि दिल चाह रहा है ऐसे ही खा लें। आपके मुंह में भी पानी आ रहा है ना। और बस जो अभी हमने चिकन रेडी की है वो इसके ऊपर रखेंगे। अब इस रेसिपी की एक जान है जो कि इसके डालते ही रेसिपी में चार चांद आ जाएंगे और खाने में तो बहुत ही मज़े का लगेगा। वो ये है कि मैंने ये दो चम्मच के करीब जो है वो मक्खन मेल्टेड ले लिया है, उसमें मैंने चॉप किया हुआ जो है लहसुन और हरा धनिया डाल दिया है। वो बस इस पर हल्का हल्का सा हम इस तरह से स्प्रेड करेंगे। इसमें इतनी ज़बरदस्त सा इसका टेस्ट आएगा ना कि मैं आपको बता नहीं सकती हूँ। ज़रूर बनाइएगा और फिर बताइएगा कि आप लोगों को कैसा लगा। अब मैं इसमें से आपको एक बोटी तोड़ के भी दिखाऊंगी कि ये थाई पीस अंदर से कितना जूसी और टेंडर होता है। तो यहाँ पर आपको मैं दिखाती हूँ कि अंदर से ये कितनी जूसी है और ये इतनी मक्खन मलाई की तरह से बोटी टूटी थी कि मैं आपको बता नहीं सकती हूँ। और खाने में तो उफ माशाअल्लाह लाजवाब थी। तो लीजिए जनाब, Chicken Tikka Skewers हो गए हैं रेडी विद राइस। एंजॉय कीजिए इस रेसिपी को। फिर मिलेंगे इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।